Hello and welcome to all the viewers out there. So guys, इस 2D Arrays की वीडियो में हम प्रोग्राम करेंगे to find the sum of left diagonal of a matrix and to find the sum of right diagonal of a matrix. तो उसके लिए समझते left diagonal क्या है और right diagonal क्या है और वो कौन सा ऐसा trick है जो इस program में use होता है. तो सबसे बहले बात करेंगे left diagonal की. Left diagonal, अच्छा जब भी एक question आए तो आपने zoom करने है कि आप एक square matrix पे काम कर रहे हो right और ये वहाँ आपका left diagonal कुछ इस प्रकार का है आपका left diagonal और क्या आपको इसमें कि similarity दिख रही है एक चीज़ common है ध्यान से देखो 7 के index values देखो 9 की index values देखो and 3 की index value देखो तो वो जो index value i और j row और column index है वो same होता है left diagonal के elements का तो मतलब अब left diagonal के elements कौन से होते है जिनमें r और c या i और j row और column जो index होता है वो same होता है अब सबसे पहले left matrix का हम लोग program भी देख लेते हैं तो वैस यह रहा program हमने इसमें import किया java.util.star youtube package को import किया class बनाया main method के अंदर scanner class को object बनाया उसके बाद r और c r है हमारा input कराने के लिए number of rows and c है हमारा input करवाने के लिए number of columns and यह हम square matrix के साथ काम करेंगे इस program में तो उसके बाद एक हमने array declare कर दिया a जिसमें कि हमारी r rows होंगे और c columns होगी जो भी user input में देगा लेकिन हमने एक बाद बोल दिया कि वो square matrix होना चाहिए square matrix मतलब r और c की value same होनी चाहिए it should either be a 2 into 2 matrix 3 into 3 matrix 4 into 4 matrix and so on right sum एक variable लेलिया 0 और यहाँ पर हमने elements को input कर आया कैसे i 0 i is less than equal to r minus 1 j 0 j is less than equal to c minus 1 जितने column है उससे कम क्योंकि अगर 3 columns है तो 0,1,2 तक उसकी index values चले मीना और यहाँ पर a of i j is obj dot next int से input ले लिया next जो यहाँ पर काम हो रहा है वो मैं कर रहा हूँ मैं simply एक loop लगाँगा 0 क्योंकि यहाँ पर r और c दोनों की values same है तो बस मैं यही करूँगा कि एक loop लगा दूँगा उससे less than equal to r minus 1 चला दिया कोई फरक नहीं परता आप less than equal to c minus 1 भी चला दो और उसके अंदर करूँगा sum is equal to sum plus a of i i क्योंकि a of 0,0 i के value जब 0 होगी तो a of 0,0 आजएगा उसमें 7 आजएगा a of 1,1 आएगा उसमें 9 आएगा a of 2,2 आएगा तो उसमें 3 आजएगा जब इसको add करेंगे तो 19 जो है हमारा sum में आके जब print करवाएंगे तो left diagonal का जो sum है वो 19 print हो जाएगा तो guys इस way में हम left diagonal को print करते हैं I hope आपको left diagonal easily समझ में आया होगा अगर कोई भी doubt है तो नीचे comment section में ज़रूर पूछ सकते हो again बता दू left diagonal का वही एक concept है same index values at row and column 001122 right so अब देखते हैं right diagonal क्या होता है जब हम बात करते हैं right diagonal की तो उसका एक अलक logic है पहले तो observe करो right diagonal कौन सा होता है right diagonal मतलब ये वाले elements right अब इनके index value में एक चीज अबसर्व करो घ्यान से observe करना एक बात ये 3 into 3 का array है तो अब इसकी index values देखो 2 plus 0 कितना होता है 2 1 plus 1 2 and 0 plus 2 2 और ये sum 2 का और कहीं भी इस पूरे इस पूरे matrix में 2 नहीं बनता अब अगर ये ही मानलो चीज में 2 into 2 matrix की बात करो right अगर मैं बोलो 2 into 2 matrix है for example 1 2 3 4 तो इसमें अगर हम लोग index values देखें तो ये होगा आपका 00, 01, 10, 11 ये 3 और 2 की index values का अगर आप sum लो इसका 1 है plus किया 1, 0 plus 1 is again 1 and इसका order है 2 into 2 अब एक बात आपने समझी जब order आपका 3 into 3 है तो sum of the indexes ये जो आपकी index values का जो sum होना चाहिए वो 2 आएगा जब आपको order 2 into 2 है तो जो right diagonal की index values होंगे उनका जो sum होता है वो 1 आएगा और इसी वे में अगर मैं आपसे बोलू 4 into 4 में आप इस sum को right diagonal की जो elements है उनके index values का जो sum check करोगे वो 3 check करोगे तो ये होता है आपका right diagonal का logic जिसमें हम sum check करते हैं अब देखो क्या है अभी तक तो ये तो same ही रहे गए यहां तक input करवाया था हमने जैसे left diagonal में एकदम वही है यहां था हमने input कर रहा है elements को अब change क्या होगा एक loop लगेगी जो हम लोग generally row के लिए लगवाते है 0 to r-1 एक लगेगी 0 to c-1 less than equal to c-1 अंदर हम check करेंगे if i plus j देखो इसकी value क्या है i plus j 2 plus 0 is equals equals to r-1 यह जो है r-1 की equal r की value आपकी क्या है 3 c की value 3 है कुछ भी लिख सकते है r-1 c-1 अगर यह चीज़ equal होती है तो अब i plus j क्या है 2 plus 0 2 plus 0 will be equal to 3 minus 1 2 अब यह 2 equals equals to 2 होगा तो sum is equal to sum plus a of ij and a of ij में आपके 20 पड़ा हुआ है similarly अगर यहां पर बात करें 1 1 जब i की value 1 होगी j की value 1 होगी उस case में भी यहां पर अगर 1 1 लिखेंगे तो यहां पर तो आपके 2 ही रहेगा r-1 and 1 plus 1 2 equals equals to 2 तब भी वो sum is sum plus a of ij कर देगा and इस वे में यह 3 बार यह चलेगा इसके लिए इसके लिए और इसके लिए जब i की value 0 होगी j2 होगा i1 j1 and i2 j0 तब यह 3 बार चलेगा वहाँ पर 3 बार sum आ जाएगा बहर आके the sum of right diagonal is आप sum को print करवा सकते हो so guys यह होता है आपको right diagonal का logic फिर से बता दू left diagonal के logic के लिए आप check करते हो बस a की वो values जिस पे जो index values है 00, 11, 22 वो same रहती है और अगर बात करते है right diagonal की तो right diagonal में आपका जो है sum of index values आप उसमें check करते हो जो sum of index values है that should be equal to r-1 या c-1 यह होता है बहुत ही easy सा right diagonal और left diagonal का logic I hope आपको वीडियो अच्छा लगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो do hit the like button and do share this video as much as you can आप मेरे channel की playlist में से बाकी की बहुत सारी videos uploaded है वहाँ से आप Java की playlist search कर सकते हो thank you so much